Good evening and welcome to another session of computer. Computer की अगली क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अतुल तिवारी और आप कंप्यूटर के इस क्लास को देख रहे हैं यूट्यूब पर। यूपी ट्रिपल एस सी की जितनी भी आगामी मुख्य परीक्षाएं हैं उन परीक्षाओं में कंप्यूटर एक सब्जेक्ट के रूप में जुड़ा हुआ है। जैसे पहले ऐसा होता था कि केवल दो चार प्रश्न इसके आते थे या एक ही दो प्रश्न आते थे, लेकिन अब इसको एज ए सब्जेक्ट कंसीडर किया गया है और नए नए टॉपिक्स इसमें ऐड किए गए हैं। तो जो हमारे यूपी ट्रिपल एस सी का सिलेबस है, जो हमको बताया गया है कि ये सारे टॉपिक्स आने हैं, उन टॉपिक्स पर मैं आपकी क्लास ले रहा हूँ। और ये क्लास एक्चुअल में दिन में ही होनी थी बारह बजे के आसपास, लेकिन ये क्लास थोड़ी लेट हुई क्योंकि दिन में कुछ समस्याएं हुई थी। तो अभी तक हमने आपसे कहा था कि ये जो सीरियल वाइज हम पढ़ रहे हैं, जैसे जितने भी टॉपिक्स यहाँ पे लिख रखे हैं, कंप्यूटर एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से लेकर India's achievements in contemporary technology technology development and innovation, Bharat के समकालीन विश्व में टेक्नोलॉजी यानी प्रौद्योगिकी में विकास और नवाचार, यहाँ तक के सारे टॉपिक्स को क्रम से पढ़ने की बात कही गई है। जिसमें पहला टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया है और दूसरा टॉपिक हार्डवेयर। हार्डवेयर में हमने आपको चार चीज़ें बताई थी, system hardware, memory, input output, ये चार चीज़ें हमने बता रखी थी। तो पहली वीडियो हमने आपको सिस्टम सॉफ्टवेयर सिस्टम हार्डवेयर की बताई, सिस्टम की। दूसरी वीडियो में आपको मेमोरी के लेके आऊँगा और नेक्स्ट जो अपनी तब जो नेक्स्ट अपनी चर्चा होगी वो इनपुट और आउटपुट की एक साथ हो जाएगी। तो हम अपना हार्डवेयर का सेक्शन कंप्लीट कर लेंगे। Then after उसके बाद सॉफ्टवेयर, देन उसके बाद operating system, then email and other things, जितने भी चैप्टर्स हैं वो सारे आपके हो जाएंगे। ठीक है, तो आप सभी वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो और फिर हम लोग आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं। ठीक है, टॉपिक अपना क्या है, मेमोरी। तो जब भी मैं कंप्यूटर पढ़ाता हूँ तब मैं ये कोशिश करता हूँ कि आपको मैं कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल्स लेके चलूँ, कुछ ऐसे वास्तविक दुनिया के उदाहरण लेके चलूँ जिनसे आप बहुत आसानी से चीज़ों को समझ पाएँ। और कंप्यूटर जैसे प्रैक्टिकल विषय में भी ऐसे जो नॉन टेक बैकग्राउंड के हैं, जो नॉन कंप्यूटर बैकग्राउंड के हैं, चाहे वो आर्ट्स के हों या बायो के छात्र रहे हों, उनका भी एक इंटरेस्ट पैदा हो जाए कि हाँ ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। तो मैं एज ए कंप्यूटर आपके सामने बैठा हूँ। आजकल हम बात करने चल रहे हैं मेमोरी की। तो हम जो जीवन में जो भी काम कर रहे हैं वो आप सबको मालूम है कि मेमोरी के आधार पर ही कर रहे हैं, है ना, स्मृति के आधार पर ही कर रहे हैं। अब स्मृति हम जैसे ह्यूमन माइंड को पहले समझते हैं, है ना, मेमोरी के मामले में थोड़ा सा मुझे समय देंगे। मेमोरी के मामले में सबसे पहले आप ह्यूमन माइंड को समझें कि ह्यूमन माइंड कैसे काम करता है, फिर हम मेमोरी के प्रकार और तमाम चीज़ों को को रिलेट करते हुए फिर कंप्यूटर की दुनिया में चलेंगे। सबसे पहले अगर हम ह्यूमन मेमोरी को देखें तो ह्यूमन मेमोरी जैसे दिन में सुबह में निकला, एक सुबह में निकला और बहुत सारे लोगों से मिला, बहुत जगह में गया, मैंने काम किया पूरा दिन। जब मैं बहुत सारे स्टूडेंट्स को पढ़ाया, रास्ते में मुझे तमाम लोग मिले, ऑटो वाला मिला, है ना, रिक्शे वाला मिला, दुकान वाला मिला, फेरी वाला मिला, किसी और बड़े शॉपिंग मॉल में कुछ लोग थे। आप मुझे बताएँ कि क्या उस समय जब मैं उनको देख रहा था तो उनकी इमेज हमारे माइंड में कहीं ना कहीं छप रही थी? बात सही है, एकदम करेक्ट है। और मैं उनको अपने ही किसी विजुअलाइजेशन यानी अपने ही किसी पूर्व ज्ञान के आधार पर उनको एक एक नाम दे रहा था। जैसे अगर कोई इंसान दिख रहा था तो मैं उसको इंसान सोचता था, जानवर को मैं गाय कहता था या जानवर जो भी होता था उसको कहता था, गाड़ियों को गाड़ी कहता था, क्योंकि ये बात कभी ना कभी मेरे दिमाग में चित्रों के माध्यम से, कक्षाओं के माध्यम से, इन्वायरमेंट के माध्यम से हमारे मस्तिष्क में डाली गई। जैसे एक गाड़ी को मैं ऑटो कहता हूँ, एक को मैं ट्रक कहता हूँ, एक को मैं कार कहता हूँ। हमने ये डिफरेंशिएशन इसलिए किया क्योंकि हमारे बचपन में शिक्षा के क्रम में हमको ये बताया। तो सबसे पहले एक छोटा सा और भी कॉन्सेप्ट आएगा, what is difference between memory and storage. Memory और स्टोरेज में क्या फर्क है ये भी मैं आपसे पूछूँगा आगे चल के। फिर हम मेमोरी के प्रकार और तमाम चीजें ऐसे पढ़ते चलेंगे, लेकिन मैं थोड़ा सा आपसे समय लूँगा कि मैं आपको ये समझा पाऊँ कि एक्चुअल में हम किसकी चर्चा करने चल रहे हैं। तो मैंने आपसे कहा कि हमने भाई उनको देखा, उनके अलग-अलग नाम दिए जो भी हमें देना था, और फिर मैं शाम को पूरा काम वाम करके घर आ गया। अच्छा, दिन में हो सकता है मैं 100-200 लोगों के चेहरे देख रहा हूँ, है ना, बहुत सारी चीजें, कुछ काम भी मैंने पार्टिकुलर किया होगा, कुछ अकम्प्लिशमेंट्स होंगे, कुछ कार्य निष्पादित किए होंगे, फिर शाम को मैं आ गया। अच्छा, आप बताएँ, अगर आपने ऐसा किया होता या आप रोज ऐसा करते महीने भर, साल भर, तो जितने दिन आपने काम किया, जितने चेहरों को आपने देखा, जितने लोगों से आप मिले, जितनी गाड़ियों को आपने देखा, क्या सब वो आपको याद रह जाएँगी? मेरे हिसाब से आप नहीं याद कर सकते। तमाम ऐसे चेहरे देख, देखते हैं हम, उस पार्टिकुलर टाइम में उसकी इमेज भी हमारे माइंड में सेव हो जाती है कि हाँ ये इंसान है, अच्छा है, बुरा है, जैसा भी, ये गाड़ी है, ये दुकान है। लेकिन क्या हम हमेशा के लिए उस डेटा को रख पाते हैं? नहीं। हम अगर दिमाग पर जोर भी डालें कि पिछले मंगलवार को मैंने कितने लोगों को देखा था, आप आश्चर्यचकित हो जाएँगे कि आप याद नहीं कर सकते। आप सिर्फ उन लोगों को याद कर सकते हैं जो जरूरी लोग थे, जहाँ पे आप काम कर रहे थे। याद करिए कि पिछले मंगलवार को या एक सप्ताह पहले आपने जो काम किया था, उस दौरान आपने बसेज में, ट्रांसपोर्ट में, ऑफिस में, फिर जहाँ भी आप गए हों, कितने लोगों के चेहरे आपने देखे थे जाते हुए रास्ते में? देखा तो होगा ही ना, लेकिन सबके चेहरे आपको याद नहीं है, आप याद कर भी नहीं सकते। यह हमारी मेमोरी की बहुत खूबसूरती है, उस पार्टिकुलर टाइम में हमको याद रहता है, बट फिर बाद में वो इरेज हो जाता है।
मतलब कुछ ऐसी चीज है ना जो कुछ ही समय के लिए हमारे माइंड में रहती है, लेकिन कुछ चीजें हमेशा के लिए रह जाती हैं। जैसे अगर कोई मुझे ये कहे कि कार कैसी होती है, तो कार की इमेज हमारे दिमाग में बन जाएगी। पेन कैसा होता है, पेन की इमेज भी बन जाएगी। मतलब बहुत सिंपल बात है। पहला तो मैं मेमोरी और स्टोरेज में फर्क बता दूं। मेमोरी का मतलब होता है एक विशेष समय में कार्य करने के लिए जो कुछ भी डेटा हमको चाहिए। जैसे अगर मुझे मैथ लगानी हो तो उस समय जिसकी जरूरत हो, मुझे संस्कृत पढ़नी हो तो संस्कृत के डेटा की जरूरत है, मुझे बाइक चलानी हो तो मुझे बाइक वाले गुण उस समय केवल चाहिए। जैसे अभी मैं बैठा हूं तो मुझे कार चलानी आती है, इस बात का क्या उपयोग है? कोई उपयोग नहीं है। या जब मैं गाड़ी चला रहा हूं, कार चला रहा हूं, तो मुझे संस्कृत आती है, इस बात का क्या उपयोग है? कोई उपयोग नहीं है। तो मेमोरी का मतलब ये हुआ कि उस पार्टिकुलर टाइम में जब हम कोई काम कर रहे हों तो काम करने के लिए जो डेटा चाहिए, जो जानकारी, इंफॉर्मेशन चाहिए, उसको कहते हैं मेमोरी। स्टोरेज का मतलब ये होता है कि कोई जानकारी हम परमानेंटली स्टोर कर देते हैं, उसको रख देते हैं। जैसे हमने कार की इमेज अपने दिमाग में स्टोर कर ली, रिश्तों की समझ अपने दिमाग में स्टोर कर ली। तो पहला फर्क आप ये समझें कि मेमोरी स्टोरेज। दूसरा फर्क मैंने आपको यहीं से समझा दिया है कि मेमोरी दो प्रकार की होती है, एक जो टेम्परेरी होती है, जो पार्टिकुलर उस टाइम में हमें रिक्वायरमेंट होती है, और एक हमारी परमानेंट होती है जो डेटा हम फीड कर देते हैं। अब मुझे लगता है आप ये समझ गए होंगे कि स्मृति यानी मेमोरी कैसे काम करती है, स्टोरेज कैसे काम करती है। अब मुझे आगे चलना चाहिए और कुछ चीज़ें आपको बतानी चाहिए। मुझे उम्मीद है कि ये जो एक्सप्लेनेशन है आपको बहुत हद तक समझ में आया होगा। तो चलिए बात करते हैं भाई, मेमोरी मैंने आपको बता दिया। बेसिकली अगर मैं कंप्यूटर के संदर्भ में बात करूं तो कंप्यूटर में दो तरह की मेमोरी होती है। पहली मेमोरी के आप कहेंगे भाई प्राइमरी मेमोरी, प्राइमरी, और दूसरी को आप कहेंगे सेकेंडरी, ऑक्सिलरी, जो भी आप नाम दें आपकी इच्छा। तो बेसिकली इन दोनों में डिफरेंस भी वही है। प्राइमरी यानी मुख्य मेमोरी को हम लोग वर्किंग मेमोरी कहते हैं। इसको क्या बोलते हैं? इसको हम लोग बोलते हैं वर्किंग मेमोरी। और मैंने आपसे ये कही आप मेमोरी है, एक्चुअली में सेकेंडरी मेमोरी कोई मेमोरी ना होकर एक स्टोरेज है। ये क्या है? ये स्टोरेज है। अब मैं आपसे यहीं पे कुछ बातें बोलूंगा, आगे मैं सब कुछ आपको पढ़ाऊंगा, कंप्यूटर को कंप्यूटर की तरह ही पढ़ाऊंगा, लेकिन फील करा के पढ़ाऊंगा, आपको बहुत मजा आएगा। अच्छा, तो मैंने आपसे ये कहा कि हमें काम करने के लिए जो पार्टिकुलर टाइम में जो डेटा चाहिए होता है, जो इन्फॉर्मेशन चाहिए होता है, उसको हम प्राइमरी मेमोरी बोलेंगे, मेमोरी बोलेंगे। और जो हमको स्टोरेज है, जैसे हमने गाने डाउनलोड करके रख दिए, मूवीज डाउनलोड करके रख दी, मैं कोई पीडीएफ दूंगा उसको डाउनलोड करके आपने रख लिया, then that is called storage and that is secondary device. तो यहीं से ये बातें क्लियर हो जाएंगी कि प्राइमरी मेमोरी को इंटरनल मेमोरी कहते हैं, वर्किंग मेमोरी कहते हैं, सेकेंडरी मेमोरी को हम लोग स्टोरेज कहते हैं, डेटा उसमें रखा जाता है। अच्छा, प्राइमरी मेमोरी और टेम्परेरी मेमोरी होती है।
कि जिस समय काम है बस उसी समय चाहिए, बाद में उसका काम नहीं है। लेकिन सेकेंडरी मेमोरी का हमेशा काम रहेगा, जो डेटा उसमें फीड कर दिया उसमें वो पड़ा रहेगा, है ना। तो यही सारी चीजें हैं भाई, है ना, आप ये जान लो। तो चलिए आप अपनी दुनिया में चलते हैं, कंप्यूटर की दुनिया में। क्योंकि अभी तो मेरे पास स्मार्ट बोर्ड नहीं है, इसलिए मैंने पीपीटी के थ्रू ये पढ़ाना चाहा है। फिर जब भी कि स्मार्ट बोर्ड आएगा then उसको हम अलग तरीके से लेके चलेंगे। अभी लिखने में बहुत समय जाएगा, इसलिए आप केवल देखें। तो बेसिकली यहाँ पे बहुत सारे इस, आपके क्लासिफिकेशंस लिख रखे हैं कि मेमोरी दो प्रकार की होती है, first is primary memory and second is secondary memory external. और जैसे आ, जो प्राइमरी मेमोरी होती है वो सिस्टम के अंदर होती है और जो सेकेंडरी मेमोरी होती है वो सिस्टम के बाहर होती है, बाहर से लगती है। जैसे pen drive, memory card, hard disk drive, floppy disk, है ना, मैग्नेटिक टेप, ये सब क्या है, ये आपके एक्सटर्नल डिवाइसेस हैं जो हम बाहर से लगाते हैं। अंदर रैम होता है, रोम होता है, that is called internal memory. तो ऐसे ही प्राइमरी मेमोरी के दो पार्ट्स होते हैं, मैं सब कुछ आगे बताऊंगा, लेकिन अभी एक, एक ओवरव्यू लेते हैं। रैम होता है और रोम होता है। रैम भी दो तरीके के, एस रैम और डी रैम, और रोम तीन तरीक तीन चार तरीकों की होती है, जैसे PROM, E PROM, double E PROM, इस तरह की चीज़ें होती हैं। अभी हाल ही में इससे क्वेश्चन भी आया हुआ था। मैग्नेटिक स्टोरेज है एक्सटर्नल, आपके सेकेंडरी में बहुत सारी तरह की होती है, magnetic storage, optical storage, flash storage, जिनमें अलग अलग टाइप्स की आपकी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो मुझे लगता है कि एक बेसिक समझ मेमोरी और इन चीज़ों को लेकर बन गई होगी। तो चलिए अब मैं आपको लेके चलता हूँ अपने सेशन, अपनी क्लास में। और जैसा कि मैंने आपको बताया है, मैं सारी चीज़ें लेकर चलूँगा कि बेसिकली जो मेमोरी होती है, है ना, जिस मेमोरी को आप जानते हैं कंप्यूटर की मेमोरी को, उसको हम लोग इन टू पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं। The first is very clear primary memory and second is our secondary यानी द्वितीयक मेमोरी। अब हम इन दोनों मेमोरीज के बारे में बहुत क्लियरली आराम से पढ़ेंगे और आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। सबसे बड़ी बात क्या होगी ना कि आपको अब याद नहीं करना पड़ेगा, है ना, इसके नोट्स कैसे मिलेंगे। हाँ, जिनने भी नोट्स लेना है उनको मैं एक बार ये बता देता हूँ कि जो चीज़ें मैं पढ़ा रहा हूँ उन्हीं चीज़ों के मैंने नोट्स, हैंड रिटन नोट्स बनाए हैं आपकी सुविधा के लिए। ये आपको नई एजेंसी, नए नोट्स आपको मिलने हैं। यूपी जी के और कंप्यूटर दोनों के ही न्यू, एकदम नवीन लेटेस्ट फैक्ट के साथ नोट्स हैं। ऑल टोटली हैंड रिटन होंगे, जहां आवश्यकता होगी डिजिटल तरीके से भी ले आएंगे। और डिजिटल तरीका सिर्फ इसलिए होता है कि वहाँ पे हम पेजेज बचा सकें। इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके जानकारी भी ले सकते हैं और जानकारी क्या सीधे आप खरीद सकते हैं। डेमो के लिए आप ये कर सकते हैं कि आप इस टेलीग्राम चैनल पे दो फाइल्स अपलोडेड हैं जिनको आप देख सकते हैं, एक एक चैप्टर अपलोडेड है। इवन यहाँ पे मैंने कुछ इमेजेज भी ले रखी हैं, आप चाहें तो बहुत इत्मीनान से इनको देख सकते हैं। बाकी मैं ये कहूँगा कि आप टेलीग्राम पे जाके चीज़ों को देख लें, वो बेटर होगा। इस तरीके से लिखा है सब कुछ, है ना, चाहे वो यूपी जीके का आपको बाईं तरफ दिख रहा होगा और राइट साइड में आपको कंप्यूटर का दिख रहा होगा। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो मैं आपको अभी तो अभी प्रोवाइड करा रहा था कि आप फ्यूचर के लिए तैयार हो सकें। तो इस नंबर पर आप व्हाट्सएप करके इसको मंगा सकते हैं एट वेरी मिनिमम कॉस्ट। इनको लिखने का जो मेहनत है बस उसी उतनी कीमत पे। मालूम है ना कि डेढ़ दो सौ पेज लिखने में एक्चुअल में वर्क करना पड़ता है। सो एज we discussed, memory दो तरीके की, primary and secondary. So we are going to learn about primary memory. Last में हम लोग क्वेश्चंस भी करेंगे। तो मैंने बताया ये कंप्यूटर की मेन मेमोरी है, मुख्य मेमोरी है, ये टेम्परेरी होती है। अब आपको ये समझाना नहीं पड़ेगा, आपको ये रटना नहीं पड़ेगा, समझ गए हो कि memory is other thing and storage is other thing. One is temporary and one is permanent. That one is required at the time of functioning, second is as a, second is stored as a permanently. ये बात आपको मालूम होगी। सो कंप्यूटर की मेन मेमोरी मेमोरी है, प्राइमरी मेमोरी या प्राथमिक मेमोरी या मुख्य मेमोरी या अस्थाई होती है। अच्छा, अस्थाई क्यों होती है, टेम्परेरी क्यों होती है, वो भी आपको मैं बताऊंगा। जब किसी इनपुट डिवाइस द्वारा कंप्यूटर को आदेश प्राप्त होता है तो सिस्टम यूनिट में वो आदेश सबसे पहले मेन मेमोरी में जाता है। मैंने ये आपको कहा कि जब कोई काम आप कर रहे होंगे, उस काम को करते समय जिस सूचना की आवश्यकता होगी वो कहाँ जाएगा, मेन मेमोरी में जाएगा। तो बहुत ध्यान से समझना, स्टोर नहीं करना, यह मेमोरी है। नेक्स्ट इस कंप्यूटर में दिए गए सभी आदेश प्रोसेस होने से पहले मुख्य मेमोरी तक जाते हैं। जैसे अगर मुझे कहना हो, ये पेन मैंने रख दी, मैंने कहा कि पेन उठाओ, तो पहले कहाँ गया डेटा, हमारे माइंड में गया। पेन मैंने, मैंने पेन उठा दी, बगल में फोन रखा था, मैंने फोन क्यों नहीं उठाया, क्योंकि मुझे पेन का कमांड मिला है। और पेन ऐसी ही होती है, ये बात कैसे पता चली, ये कभी मुझे किसी ने स्टोर की होगी मेरे माइंड में ये जानकारी, ठीक है। सो स्टोरेज का इंपॉर्टेंस ये भी है कि वो मेन मेमोरी के हेल्प करता है। एक्चुअली बिना स्टोर के आप हेल्प नहीं कर सकते। जैसे आपको मालूम ही नहीं पेन क्या है, अब बहुत मेमोरी मेरे पास है लेकिन मैं कैसे बता पाऊंगा, ठीक है। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन है इसकी, और भी कुछ इसके, इसको वोलेटाइल मेमोरी कहते हैं। वोलेटाइल इन द नेचर इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि जैसे ही बिजली चली जाएगी, जैसे आप कंप्यूटर चला रहे हैं तो आप प्राइमरी मेमोरी का यूज कर रहे हैं, जैसे ही कंप्यूटर बंद करेंगे आप प्राइमरी मेमोरी बंद हो जाएगी। मतलब कि कंप्यूटर के बंद करते ही वो सूचना, वो डेटा, वो प्रोसेस खत्म हो जाता है, फिर नहीं प्राप्त कर सकते। जैसे इस फोन में बहुत सारे टैब खुले रहते हैं ना, अगर मैं ये प्रेस करके देखूं कि मैंने यूट्यूब, डॉक स्कैनर, मैंने क्रोम खोला हुआ है, टेलीग्राम ओपन हुआ है, व्हाट्सअप, पांच एप्लीकेशंस खोले हैं, लेकिन अगर इसको फ़ोन को मैं स्विच ऑफ कर दूं और फिर दोबारा से रीओपन करूं तो क्या वही पांच मैं देख पाऊंगा? नहीं। तो इसीलिए मतलब कि अगर इसका मैं डेटा इसका बिजली का सप्लाई बंद करूंगा तो ये डेटा चला जाएगा। कंप्यूटर में सहायक स्टोरेज डिवाइस भी होता है जिसे सेकेंडरी मेमोरी कहते हैं, जिसमें स्टोर किया डेटा अस्थायी रहता है। प्राइमरी मेमोरी वाला अस्थायी अस्थायी रहता है, टेम्परेरी रहता है। अच्छा, काम, काम क्या है? प्रोसेसर को जिस भी डेटा की आवश्यकता होती है उससे मुख्य मेमोरी तक जल्द से जल्द लाना ही, प्रोसेसर तक पहुंचाना ही प्राइमरी मेमोरी का काम है। तो प्राइमरी मेमोरी के बारे में थोड़ा बहुत आपकी समझ बनने वाली है। बेसिकली प्राइमरी मेमोरी इलेक्ट्रॉनिक या सेमीकंडक्टर होती है, जिसमें आईसी यानी इंटीग्रेटेड सर्किट का इस्तेमाल होता है, जो सिलिकॉन की बनी होती है। और आपको मैंने पीछे वाले चैप्टर में समझाया था कि इंटीग्रेटेड सर्किट का जो आविष्कार किया था वो किल्बी महोदय ने किया रखा था, है ना। इसमें भी फिर से बता दे रहा हूँ कि जे एस किल्बी ने आईसी का आविष्कार किया था, ध्यान देना। चलो, बेसिकली प्राइमरी मेमोरी दो तरह की होती है, ध्यान देना। मेन मेमोरी, प्राइमरी मेमोरी, मुख्य मेमोरी वही है, ध्यान देना। Memory and other thing storage, storage secondary memory. Primary memory दो तरह की होती है, रैम और रोम की। प्राइमरी मेमोरी जो आपकी होती है वो दो तरह की होती है, ध्यान देना, बहुत अच्छे से समझ आएगा, कभी जीवन में भूलोगे नहीं है। रैम और ROM, random access memory, read only memory. नाम खुद ही बता देगा कि मैं क्या हूं। जैसे ये मैंने कहा रैंडम, रैंडम देखो नाम को पढ़ोगे ना तो पता चल जाएगा कि मैं क्या हूं। रैंडम एक्सेस, रैंडम का मतलब होता है किसी बेतरतीब तरीके से, एक्सेस मतलब पहुंच। देखो रैंडम मतलब रैंडमली, कभी भी किसी भी तरह की पहुंच बनाने के लिए जिस मेमोरी को यूज किया जाएगा उसको आर एम बोला जाएगा, रैम। अच्छा रोम क्या है, बहुत ध्यान से सुनना, मैं तो कहता हूं मजा ही मजा आएगा। रीड ओनली मेमोरी, पढ़ाने को मैं सब पढ़ाऊंगा, अभी सारे फैक्ट्स मैंने लिख रखे हैं, लेकिन आपको याद हो जाए, आप जीवन में कभी भूले ना, कभी आपको किसी मंच पर खड़े होने को पढ़ाने को कह दिया जाए तो आप पीछे ना हटो। रैंडम एक्सेस, रैंडमली एक्सेस मतलब पहुंच बनाने के लिए, तो रैंडमली पहुंच बनाने के लिए random access memory. Read only memory मतलब जिसमें डेटा पहले से भर दिए हैं, प्रोग्राम कर दिए हैं, उसको केवल पढ़ पाओगे बस, उसमें कोई चेंज नहीं कर सकते। तो प्राइमरी मेमोरी ऐसे दो तरीके की, RAM and second is ROM. अब रैम क्या है? रैम का पूरा नाम है रैंडम एक्सेस मेमोरी, वही सारी चीजें यहाँ लिख रखी हैं। अब चूंकि स्मार्ट बोर्ड होता तो मैं लिख लिख के पढ़ा देता, लेकिन इसमें क्या है कि लिखने में बहुत समय जाता है और राइटिंग भी इसमें अच्छी बैठती नहीं पेन टाइप में। कंप्यूटर की अस्थायी मेमोरी है, क्यों? क्योंकि it is part of primary memory. RAM is part of primary memory. अब प्राइमरी मेमोरी खुद ही अस्थायी है तो रैम भी अस्थायी है, टेम्परेरी है, कोई दिक्कत किसी को। वोलेटाइल मेमोरी है, क्यों? क्योंकि ये, ये खुद हिस्सा है आपकी प्राथमिक मेमोरी का। प्राथमिक मेमोरी खुद ही वोलेटाइल इन नेचर होती है, यानी बिजली बंद करने पर डेटा समाप्त, ये भी वैसी ही होगी, है ना। प्रोसेसिंग से पहले डेटा अनुदेशों को सहायक मेमोरी से लाकर रैम में स्टोर किया जाता है। ध्यान से पढ़ना, जब भी प्रोसेसिंग होगी तो हमने पढ़ा है मेन मेमोरी में जाता है। अगर मेन मेमोरी के दो हिस्से हैं तो किसी एक में जाता होगा, या तो रैम में जाता होगा या तो रोम में जाता होगा। तो जाता कहाँ पे है? रैम में। सीपीयू रैम से ही डेटा प्राप्त करता है। CPU is the brain of computer, और सीपीयू जो होता है वो रैम से ही डेटा प्राप्त करता है। आप सभी वीडियो को भी लाइक कर दें सर, पूरा कंप्यूटर पढ़ाएंगे? बिल्कुल पढ़ाएंगे भाई, तीसरा टॉपिक चल रहा है। देखो मैं बहुत क्लियरली बता दूं कि थोड़ा समय लग सकता है, मतलब देखो इतना आसान नहीं होता, YouTube is not that easy, उतना आसान नहीं है चीज़ें। ये सारी पीपीटी बनाने में और पढ़ाने में बहुत सारा समय और मेहनत लगती है। तो मैं भी एक दो एक दिन का गैप होता रहेगा क्योंकि उसको बनाने में समय लगता है। एक्चुअल में मेहनत है, कोई कहने की बात नहीं है। कोई बनाएगा जिस दिन उसको मालूम पड़ेगा एक्चुअल में this is hard work, ठीक है। एक एक चीज़ सेट करना, उस हिसाब से लाने में समय लगेगा, तो थोड़ा सा टाइम भले लगेगा बट कंप्लीट करूंगा सब कुछ मैं। और अभी एग्जाम में भी समय है, सो don't panic. तो ये हमने रैम के बारे में जान लिया, और जहां भी डेटा होता है समान समय लगता है पढ़ने में। एक्चुअली अब रैम भी दो तरीके की होती है और ये डेटा सब नहीं बता सकती। जो मैं बताने चल रहा हूँ ये आपकी किताबों में बमुश्किल मिलेगा और टीचर भी आपको बमुश्किल पढ़ाएगा। ध्यान देना, मेमोरी दो तरीके के, प्राइमरी सेकेंडरी, प्राइमरी दो तरीके के रैम रोम, रैम दो तरीके के S RAM and second is D RAM. S RAM का मतलब होता है static RAM and second is dynamic RAM. अच्छा, स्टैटिक का मतलब होता है वेरी क्लियर। तो एस रैम और डी रैम में अंतर ये होता है कि जैसे आप कभी कंप्यूटर खोलते हो तो कंप्यूटर को रिफ्रेश करते हो बार बार, रिफ्रेश रिफ्रेश। लेकिन जब हम स्मार्ट बोर्ड यूज करते हैं, जैसे मैंने बहुत बार है ना, सालों से मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ स्मार्ट बोर्ड भी, हमको कभी स्मार्ट बोर्ड को रिफ्रेश नहीं करना पड़ता। आपको मालूम है क्यों? Because smart board में एस रैम इस्तेमाल होती है। इसमें डायनेमिक रैम में क्या होता है, इसको रिफ्रेश करना पड़ता है। इसमें आप लिख, लिख लें बार बार, इसको रिफ्रेश करना पड़ता है बार बार। किसको? डी रैम को। बट एस रैम को रिफ्रेश करने की जरूरत नहीं होती, ठीक है। लेकिन एस रैम महंगी होती है, छह ट्रांजिस्टर की बनी होती है। ये कैश मेमोरी है। कैश मेमोरी मतलब वेरी शॉर्ट पीरियड। देखो आदमी के पास पैसा रुकता नहीं है, कैश नहीं रुकता ना, तो ऐसे समझ लो कि रुकने वाले नहीं, very short period. Cache memory में अलग से बताऊंगा। फास्टर का मतलब ही होता है S RAM is faster than D RAM, ध्यान देना। एस रैम यहाँ पे क्लियरली, बहुत क्लियर लिखा है, सवाल पूछा गया है, पूछा जाएगा। S RAM is faster than D RAM, costly than D RAM, but better than D RAM. हाँ, ध्यान, ध्यान देना, लेकिन महंगी भी है। अब अच्छी चीजें महंगी तो होंगी ना, तो ये आपने ध्यान देना। किसी को डाउट हो बताओ। एस रैम में छह ट्रांजिस्टर होते हैं और डी रैम में ओनली वन ट्रांजिस्टर होते हैं। चीप, सस्ती होती है मेन मेमोरी में, और एक कैश मेमोरी। कैश मेमोरी का मतलब जो शॉर्ट पीरियड के लिए काम करे। नेक्स्ट रोम, देखो अब समझ में आया, प्राइमरी सेकेंडरी, प्राइमरी के रैम रोम, रैम के एस रैम डी रैम, सबके डेफिनेशंस एक्सप्लेनेशंस पीछे एकदम क्लियरली मेंशन है। आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और at a very minimum cost आप इसे मंगा ही लें एक बार, है ना। जो कंटेंट इसमें है ना, मैं यकीन से दिलाता हूं, मैं अभी कुछ दिन में आपको लेके आऊंगा, इसकी पुस्तक वगैरह भी लेके आऊंगा, तो मालूम पड़ेगा कि अभी किसी भी तरह की किताब में वो कंटेंट ही नहीं। ये मैंने टेलीग्राम पे भी लोगों को बताया। नेक्स्ट is रोम। रोम का मतलब होता है रीड ओनली मेमोरी, सबको पता है। रीड ओनली, केवल पढ़ो, केवल पढ़ने वाली। अब किसको केवल पढ़ा जा सकता है? जिसमें पहले से कोई डेटा स्टोर कर दिया गया हो। यानी यह एक ऐसी मेमोरी है जिसमें संग्रहित डेटा व निर्देशों को केवल पढ़ा जा सकता है, ना तो उनको चेंज कर सकते हैं और ना ही उसको डिलीट कर सकते हैं। ठीक है, सिलिकॉन से बनी होती है, इसमें प्रोग्राम अस्थायी तौर पर रहते हैं। अब कौन-कौन से प्रोग्राम है कभी ये जानने की कोशिश करोगे तो मजा भी आएगा, है ना। जैसे अच्छा रोम बहुत तरीके की होती हैं, P ROM, E PROM, double E PROM. इसी से शायद एक सवाल अभी Junior Assistant में आया था। मुझे आपको एक बात बतानी है रोम के बारे में, और मैं यहीं पे आपको बता दूं, जैसे आप कंप्यूटर खोलते हो तो कंप्यूटर में पावर बटन प्रेस करते हो, तो पावर बटन प्रेस करने पर कंप्यूटर चल जाए, क्यों चल जाए भाई? किसने कहा था कि चल जाए? और सारे जो आपके दिखाता है इट इज विंडोज, पासवर्ड मांगे, आपका वॉलपेपर दिखाए, आपके आइकन्स दिखाए, क्यों दिखाए भाई? कोई तो रीजन होगा ना। किसी ने कहा होगा कि जब ये पावर बटन दबाएँ तो यही सब करना, आपका टाइम दिखाता है, डेट दिखाता है, battery percentage, network and other things वो आपको शो करने लगता है। क्यों भाई ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो बात पहले से स्टोर करके रखी गई है उसमें, और वो कहाँ स्टोर करके रखी जाएगी? वो रोम में स्टोर करके रखी जाएगी। इसीलिए इसको बोलते हैं रीड ओनली, केवल पढ़ो। मैंने पढ़ा, मैंने पढ़ के डाल दिया, अब तुम केवल पढ़ो। ठीक है, समझ में आया? जो प्रोग्राम्स की नीड होती है पहले से, ठीक है। तो हमने कहा बेसिकली ये रोम थी ना, हाँ रोम में मैंने कहा कंप्यूटर के मदरबोर्ड में सिलिकॉन चिप के रूप में फिक्स रहती है। कंप्यूटर को बूट करने से संबंधित जितने B I O S, basic input output system and post power on self test, ये सारी चीजें रोम में ही रहती हैं। नॉन वोलेटाइल नेचर की हैं, है ना, नॉन वोलेटाइल है, ये ध्यान रखना आप। कंप्यूटर बंद करने पर यह मिटती नहीं है, अस्थाई मेमोरी है। कौन सी? रोम। रोम अस्थाई है, रैम अनस्थाई है, अस्थाई है, टेम्परेरी है। रोम परमानेंट है, रैम परमानेंट नहीं है, टेम्परेरी है, ध्यान देना, ठीक है। तो रोम के कई सारे टाइप्स हैं, मैंने आपको बताया कि रोम के PROM, E PROM, double E PROM, even एक पेपर में तो ई प्रॉम में ई का मतलब पूछा था, है ना, ध्यान देना। तो सभी लोग वीडियो को भी लाइक करते चलें। सर वन दरोगा फिजिकल कब होगा? भाई इन सब के लिए एक अलग से वीडियो आती है, उनको आप देखें। क्लास में आप जानकारियों की चर्चा ना करें, ठीक है, और अपने साथियों के साथ इनको शेयर करते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी सिर्फ क्लास करने अगर आए हैं तो क्लास करें, अन्यथा उनके लिए आप एक किसी और वीडियो में, स्पेसिफिक वीडियो में लेकर आए। अब चूंकि ये वीडियो लंबे समय तक लोग देखेंगे और हो सकता है कि आज के छः महीने बाद इसको कोई देखे, तो वन दरोगा की डेट का कोई औचित्य ही नहीं रहेगा कि इस वीडियो में कोई फायदा होगा उनका, ठीक है, उसके लिए इसलिए सेपरेट बात करते हैं। Programmable read only memory, PROM, PROM का मतलब प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी। यह सबसे साधारण प्रकार की रोम है जिसमें केवल एक बार, ध्यान से सुनना, केवल एक बार किसी डेटा को आप स्टोर कर सकते हैं।
अगर आपने एक बार स्टोर कर दिया, अब ना तो आप उसको डिलीट कर सकते हैं और ना ही उसको चेंज कर सकते हैं। किसमें? प्रॉम में, प्रोग्रामेबल वंस प्रोग्राम है, एक बार प्रोग्राम कर सकते हो बस, दोबारा ना तो उसमें कोई चेंज कर पाओगे और ना ही उसको डिलीट कर पाओगे, ना तो चेंज और ना ही डिलीट। तो that is called PROM. तो आपके जो बी आई ओ एस हैं, BIOS, basic input output system, जिसके कंप्यूटर चलता है, पोस्ट यानी प-, ना पावर ऑन सेल्फ टेस्ट, और आई, और बहुत सारे छोटे-छोटे प्रोग्राम्स रोम चिप में ही संग्रहित रहते हैं। कल को आपसे पूछा जा सकता है, मेरे बहुत सारे साथी कंटेंट को नहीं पढ़ते हैं, सीधा लगाने लगते हैं क्वेश्चन वगैरह। कल को आपसे सिर्फ इतना ही पूछा जा सकता है कि बी आई ओ एस कंप्यूटर के किस मेमोरी में रहता है, तो आप बता देना रोम में रहता है और ई प्रॉम में रहता है, ये भी बड़ी बात है। तो ये तीन तरीके थे, प्रॉम, ई प्रॉम और डबल ई प्रॉम। तो पहला आपने पढ़ा, दूसरा आप पढ़ें ई प्रॉम ना, अच्छा ये ई पी प्रॉम है, ये प्रॉम हो गया, ये ई प्रॉम है, प्रॉम ई प्रॉम। इरेसेबल यानी कि प्रॉम में प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी में इरेसेबल जोड़ दें, इसका क्या मतलब हुआ? पहला तो इसमें यही पूछा जाता है कि ई प्रॉम का निर्माण कैसे होता है। तो ई प्रॉम के रोम पर पराबैंगनी किरणों की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम लिखा जाता है। तो कल को आपसे पूछ सकता है कि कौन सी वो मेमोरी है जिसमें पुराने प्रोग्राम्स को हटाकर पराबैंगनी अल्ट्रावायलेट रेज के थ्रू नया प्रोग्राम, न्यू प्रोग्राम क्रिएट किया जाता है। That is E PROM, not PROM, E PROM. ठीक है, एक बार स्टोर किए गए डेटा और प्रोग्राम को केवल रीड किया जा सकता है, किसी तरह की एडिटिंग या अल्टरेशन करना चाहते हैं तो ये संभव नहीं होगा। ई प्रॉम को अल्ट्रावायलेट प्रॉम भी कहते हैं। ठीक है, क्यों? क्योंकि इसका जो निर्माण होता है वो पराबैंगनी किरणों की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नए प्रोग्राम को लिखने के लिए होता है। ठीक, next is double E PROM, electrically erasable programmable read only memory. First is ROM, read only memory, second is PROM, programmable read only memory, next is EPROM, erasable programmable read only memory, next is double EPROM, that means electrically erasable programmable read only memory. इस तरह के रोम को सर्किट से निकाले बिना इस पर उच्च विद्युत विभव की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम लिखा जाता है। देखो इसमें विद्युत विभव की सहायता से और ई प्रॉम में पराबैंगनी किरणों की सहायता से, सबके अपने प्रोसेस अलग हैं। ठीक है, इसका प्रयोग रिसर्च में किया जाता है। इसे को फ्लैश मेमोरी भी कहते हैं, इसको हजारों बार री, री, रीप्रोग्राम किया जा सकता है। इनका उपयोग रियल टाइम वॉचेज में, डिजिटल पोटेंशियोमीटर्स में, डिजिटल टेम्परेचर सेंसर्स में इनका इस्तेमाल बेसिकली किया जाता है। So that was our रोम। तो हमने रैम और रोम की कहानी पढ़ ली है। प्राइमरी मेमोरी के जो दो पार्ट थे, रैम एंड रोम, उनकी हमने चर्चा कर ली है। तीसरी प्राइमरी मेमोरी में ही एक और मेमोरी आती है जिसका नाम है कैश मेमोरी। अच्छा, नाम से पता चला कैश, बहुत सारे लोग ये शिकायत करते हैं कैश नहीं रह टिकता हमारे पास। मतलब ऐसी चीज जो बहुत शॉर्ट टाइम है, जैसे मैं कोई काम कर रहा हूँ अभी, जैसे मैंने को ओपन किया और इसमें मैंने मान लीजिए कि कोई गेम अभी मैं ओपन कर रहा हूँ या कोई पीडीएफ ओपन कर रहा हूँ जिसमें क्वेश्चंस हैं, तो उसको लगाने के लिए मुझे बहुत तेज़ी से कोई डेटा चाहिए, कोई फॉर्मूला मेरे माइंड में आना चाहिए या गेम जीतने के लिए कोई टेक्निक मेरे माइंड में आना चाहिए, जिसको कहते हैं प्रेजेंट ऑफ माइंड, है ना, present of mind very very clear, बहुत अच्छा है इनका। तो cache memory basically presence of mind है कंप्यूटर का। उसको कोई काम बहुत सडन करना होता है तो जो डेटा उसको बहुत जल्दी चाहिए, जो उसके सबसे करीब डेटा होता है उसको कहते हैं कैश मेमोरी। पढ़ोगे ना तो एक तेज गति से काम करने वाली मेमोरी है जिसका इस्तेमाल सीपीयू की स्पीड और परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए। भाई हम तो प्रेजेंस ऑफ माइंड से क्या करते हैं, अपनी अपने डिसीजंस अच्छे बना सकते हैं, अपने अपने रिजल्ट्स अच्छे बना सकते हैं, अपनी स्पीड बढ़ा सकते हैं। जिसको जितना जल्दी फॉर्मूला याद आएगा उतनी जल्दी सवाल लगा देगा। कैश मेमोरी एक वॉलेटाइल मेमोरी है, मतलब ये भी क्षणिक रहती है, अस्थाई अस्थाई है, मतलब ये भी खराब हो जाएगी, जैसे आप बिजली बंद करोगे खत्म। कैश मेमोरी में केवल उस डेटा या फाइलों को स्टोर किया जाता है जिनका इस्तेमाल सीपीयू नियमित रूप से करता है, मतलब रेगुलर बेस पर करता है। जब भी सीपीयू को कोई डेटा चाहिए होता है तो सीपीयू सबसे पहले उस डेटा को कैश मेमोरी में रखता है, है ना। जो प्रोग्राम, जो चीज़ें, जो डेटा बार बार इस्तेमाल होता है और जब भी इस्तेमाल करना होगा उसी की ज़रूरत पड़ेगी। जैसे अगर आप मैथ लगाओ तो आपको बार बार फॉर्मूले की ज़रूरत होगी, तो फॉर्मूला जिस जगह पे रखा हुआ है आपके मेमोरी में उसको कहते हैं कैश मेमोरी। बार बार ज़रूरत पड़ रही है, निकालो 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 करके, ठीक है। हाँ, ये बात अलग है कि कंप्यूटर की सबसे तेज मेमोरी होती है, सबसे तेज, सबसे तेज भली होती है, लेकिन इसका जो वो होता है पावर, यानी इसकी क्षमता जो होती है, कैपेसिटी जो होती है, बहुत सीमित होती है। तेज तो बहुत ज़्यादा होती है लेकिन बहुत वास्ट नहीं होती, बहुत बड़ी नहीं होती। So that is cache memory कि सीपीयू को फ्रीक्वेंटली जो काम करने होते हैं, बार बार जो काम करने होते हैं, उसके लिए जिस डेटा या इंफॉर्मेशन की रिक्वायरमेंट होती है वो कैश मेमोरी से ही लेता है, ठीक है। कैश मेमोरी के भी तीन चार तीन प्रकार होते हैं, level one cache, level two cache, level three cache. Level one cache का जो साइज होता है वो two K B to sixty four K B होता है। लेवल टू कैश का जो साइज होता है two fifty six K B to five hundred and twelve K B, दो सौ छप्पन के बी से पाँच सौ बारह के बी। लेवल थ्री कैश का जो साइज होता है वो होता है आपका एक एम बी से लेकर आठ एम बी तक, ठीक है। देखिए, अगर आप सक्सेस होने के लिए पढ़ रहे हैं।
तो फिर आपको बहुत गंभीर तरीके से नोट्स लेके शांति से किसी कोने में घंटे दो घंटे उसको देना पड़ेगा। लेकिन आप वैसे भीड़ भेड़ चाल में हैं कि ये क्लास देख लूँ, वो क्लास देख लूँ, इसको भी पढ़ लूँ। अब तो बड़ी संतुष्टि हो गई कि किताबें भी खरीद ली, कोर्स भी खरीद लिया, टेस्ट भी ले लिया, क्लास भी ले लिया। संतुष्टि तो आपको आ जाएगी, बट आपको जानकारी नहीं होगी, आपको नॉलेज नहीं होगा, है ना। कहते हैं किताबें खरीदने से, किताबें होने से कोई ज्ञानवान बन जाए तो दुकानदार सबसे ज़्यादा ज्ञानवान होता है, लेकिन ऐसा नहीं होता। इन चीज़ों को समझने सीखने में एक्चुअली समय देना पड़ेगा। कल आप है ना शिकायत करेंगे, चिल्लाएंगे कि क्वेश्चन नहीं मिलते पेपर में, क्यों? क्योंकि आप पढ़ते ही नहीं हैं, वो चीज़ आप स्किप कर देते हैं। हाँ, टीचर आपको वही पढ़ाता है जो आपको अच्छा लगता है, और अच्छी लगने वाली मतलब अच्छी चीज़ें ज़्यादातर अच्छी नहीं लगती, कड़वी लगती हैं, समय देना पड़ता है। एक ऐसी मेमोरी होती है रजिस्टर मेमोरी। रजिस्टर मतलब ये हिसाब किताब वाला रजिस्टर नहीं है, ये एक रजिस्टर है जिसको रजिस्टर मेमोरी कहते हैं। पीडीएफ भेज दो सर, पीडीएफ बस इकट्ठा कर लो, अंबार लगा दो पीडीएफ का, जहां से मर्जी करे इकट्ठा कर लो भैया। पीडीएफ सर्च करोगे यूट्यूब पे छोड़कर गूगल पे, टेलीग्राम पे हजारों मिल जाएगी। पहले पढ़िए। रजिस्टर क्या होता है? कंप्यूटर के मेमोरी का एक भाग है जो अधिकतर प्रोसेसर में पाया जाता है। यह तुरंत कार्य करने के लिए डेटा को उपलब्ध कराता है। That is called, इसको कहते हैं प्रेजेंस ऑफ माइंड। ठीक है। रजिस्टर मेमोरी उन डेटा या निर्देशों को रखता है जिन पर तुरंत कार्य करना होता है। तुरंत, जैसे ये क्या है आपका कैश मेमोरी क्या है, फ्रीक्वेंटली काम करना हो, जैसे जो काम बार बार करने हैं, है ना, रोज वही काम करना है तो उस डेटा को एक जगह रख दिया तो वहीं से उठा लिया बार बार वही चीज। ठीक है। तो ऐसे रजिस्टर क्या है जो प्रेजेंस ऑफ माइंड, जो पार्टिकुलर एक टाइम में जो हमको डिसीजन के लिए चाहिए डेटा इन्फॉर्मेशन, उसको बोलते हैं रजिस्टर। या केवल एक समय में कुछ ही डेटा रख सकता है, है ना, क्योंकि छोटा होता है। रजिस्टर मेमोरी का आकार और रजिस्टर की संख्या यह छोड़ दो, बस ये जान लो कैश मेमोरी और रजिस्टर बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे हम लोग हैं ना, रोज मैं क्लास अगर पढ़ा रहा हूँ तो मैं अपने बगल में कुछ ऐसी चीज़ें रखूंगा जो मुझे बार बार रिक्वायरमेंट पड़ती हैं, तो मुझे बार बार जाना ना पड़े, उसको कहते हैं कैश मेमोरी। रजिस्टर मेमोरी पढ़ाते वक्त मुझे जो इन्फॉर्मेशन या प्रेजेंस ऑफ माइंड चाहिए that is called register memory. यानी उस काम को करते वक्त जिन डेटा या निर्देशों की इंस्ट्रक्शंस की जरूरत है that is called register memory. ठीक है, नेक्स्ट is magnetic tape. तो मैग्नेटिक टेप एक प्लास्टिक के रिबन का बना होता है। स्मार्ट बोर्ड होता है तो लिख लिख के पढ़ाता है, जो लिख के पढ़ाने में ज़्यादा मजा आता है, समझ भी ज़्यादा आता है। लेकिन इसमें लिखूंगा तो बहुत समय लग जाएगा, वैसे ही लोगों को क्लास लंबी लगने लगी है। तो एक पतले प्लास्टिक का रिबन होता है जिसपे मेटल ऑक्साइड और खास तौर से इसमें आयरन ऑक्साइड होता है। मेटल में मतलब आयरन ही आती है। मैग्नेटिक टेप है ये।
इसकी स्टोरेज क्षमता 100 एमबी से लेकर 200 जीबी तक होती है। एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, बहुत विश्वसनीय है। टेप की जगह अन्य स्टोरेज ने ले ली, मतलब ये अभी तो इसका इस्तेमाल नहीं होता है, पहले इस्तेमाल होता था प्लास्टिक के रिबन में ऐसा आयरन ऑक्साइड का क्या लेप लगा के उसमें मेमोरी सेव करते थे। जैसे आज भी जो मेमोरी है क्या है, आप देखोगे मेमोरी में एक प्लास्टिक है, प्लास्टिक के अंदर कुछ सेमीकंडक्टर्स लगे हैं छोटे छोटे, है ना, लोहे ऐसा सिलिकॉन वगैरह के हैं, मेटल के आप बोल सकते हो, है ना, नॉन मेटल क्या, वो तो अर्धचालक है ना, सेमीकंडक्टर है। आपके पास मेमोरी होगी ना आठ जीबी, सोलह जीबी, बत्तीस जीबी, उसको देखोगे प्लास्टिक है, उसमें नीचे ऐसे धातु की पट्टी बनी हुई है, उसको सेमीकंडक्टर बोलते हैं, सिलिकॉन का बना है। ऐसे ही इसमें क्या था, प्लास्टिक का रिबन था, उसमें मेटल ऑक्साइड ऐसे लपेट दिया था और इसको स्टोरेज क्षमता बना लिया। अभी तो सीडी की भी बात होगी, डीवीडी की बात होगी, बहुत सारी बातें बची हुई हैं। नेक्स्ट is magnetic disc. ये क्या है, मैग्नेटिक टेप है, ये मैग्नेटिक डिस्क है, ध्यान देना। मैग्नेटिक टेप 100 एमबी से 200 जीबी तक रख पाता था। जब मैग्नेटिक डिस्क आई ना तो 100 जीबी से 1 टीबी तक का डेटा स्टोर होने लगा। और यहाँ पे जैसे मैग्नेटिक टेप में मेटल ऑक्साइड लगती थी, वैसे मैग्नेटिक डिस्क में मैग्नेटिक एलिमेंट लगने लगा, चुंबकीय पदार्थ को इसमें लपेटा जाने लगा, ठीक है। और मैग्नेटिक डिस्क का जो आविष्कार किया था 1950 के दशक में आईबीएम की लैब में इसको किया गया था। सो बेसिक डिफरेंस है मैग्नेटिक टेप और डिस्क में। मैग्नेटिक टेप को पहली बात तो प्लास्टिक पे लपेट के बनाया गया था। दूसरी बात यह है कि देखो ध्यान से सुनोगे तो मजा आएगा। मैग्नेटिक डिस्क में क्या है कि इसकी क्षमता भी ज्यादा थी और इसको उस तरह नहीं बनाया गया था। जैसे हमारे पास आज बहुत सारे मेमोरी स्टोरेज हैं, मेमोरी कार्ड है, पेन ड्राइव है, हार्ड डिस्क ड्राइव है, सॉलिड स्टेट ड्राइव है, ऐसे मल्टीपल थिंग्स है, या क्लाउड स्टोरेज है, ठीक है। लेकिन पुराने के ज़माने ऐसे नहीं थे। जरा अपना ज़माना याद करो, आप तो मेरे ज़माने के होंगे ही, इतने तो नए नवेले नहीं होंगे। जब हम लोग डीवीडी लगाते थे, डीवीडी में कैसेट आती थी, एक मूवी के दो पार्ट्स होते थे। शुरू शुरू में जब सीडी आती थी तो एक सीडी मतलब एक मूवी के लिए दो दो सीडी लगानी पड़ती थी, दो कैसेट लगती थी। जब डीवीडी आ गई तो आपने देखा कि एक ही डीवीडी में पाँच मूवीज आने लगी, कैपेसिटी बढ़ी ना। याद करो पहले ब्लैक एंड व्हाइट टीवी में सीडी थी हमारे पास, हमारे घर भी थी, एक पिक्चर देखने के लिए दो बार कैसेट बदलना पड़ता था। फिर डीवीडी आई, एक कैसेट में पाँच पिक्चर आती थी, स्टोरेज बढ़ी ना, यही तो बात अच्छी है। तो ऐसे आप इसको समझो। मैग्नेटिक डिस्क भी तीन तरीके के होते हैं, floppy disk, hard disk and magnetic tape. Magnetic tape, floppy disk बहुत मिनिमम, बहुत छोटी होती है, 1.4 एमबी का डेटा रखती है बस ये।
हार्ड डिस्क में दो सौ छप्पन जीबी से लेकर वन टीबी तक का, अब तो इवन अभी के समय में हार्ड डिस्क और बड़ी बड़ी आने लगी हैं, one TB, two TB, ten TB, उसके बाद क्लाउड स्टोरेज। तो मैग्नेटिक डिस्क के तीन टाइप्स होते हैं। Next is magnetic tape. Hard disk जो आप लोग एच डी डी लगाते हो, आप कंप्यूटर खरीदने जाओगे हार्ड डिस्क आपको वन टी बी, पाँच सौ जी बी मिल जाती है। जैसे मेरा जो कंप्यूटर है, मेरा जो लैपटॉप है, ये है आपका देखो आठ जी बी और ये है आपका पाँच सौ जी बी। मैं बताता हूँ ये सब क्या है। And next is one T B. ये तीन फीचर्स अभी मैं जिस लैपटॉप से पढ़ा रहा हूँ, इस लैपटॉप की क्षमता क्या है, इसकी रैम है आठ जी बी और पढ़ाने के लिए मुझे एस एस डी लगवानी पड़ी, पाँच सौ जी बी की सॉलिड स्टेट ड्राइव लगवानी पड़ी। स्टोरेज के लिए मैंने वन टी बी एच डी डी लिया हुआ है, यानी हार्ड डिस्क ड्राइव लिया हुआ है। तो अभी भी मैं उसका इस्तेमाल कर रहा हूँ। मेरा फोन है, फोन में रैम है आठ जी बी, इंटरनल है एक सौ अट्ठाईस जी बी। तो इंटरनल बोले तो वो एक स्टोरेज है, है ना। जैसे इसको लैपटॉप से ज़्यादा अच्छे से समझोगे, that is RAM जिस पर ये काम करेगी, that is S S D जो इसके काम को में तेजी लाएगी, और वन टी बी जो हमारे डेटा को स्टोर करने का काम करेगी। तो ये आपके तीन तरह के मैग्नेटिक डिस्क हैं। हार्ड डिस्क के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ये है कि पांच तरीके की होती है, साटा, पाटा, नैमी, S C I, S S D. अब ये सब नाम आपको बड़े अजीब लगे होंगे, इसलिए वीडियो को सभी लोग लाइक भी करते चलें। क्लासेस आर ओ आर ओ के लिए हैं कि नहीं? आर ओ आर ओ का तो पेपर आ गया है जी। रिजल्ट एंड अदर थिंग्स आप ड्यूरिंग जो उसके लिए सेपरेट वीडियोज आती हैं उन्हीं के दौरान पूछें, है ना। थोड़ा रेस्ट भी कर लें। और जो लोग नए लवे नबेले हैं उनको मैं बोलूँगा यही सारी चीज़ें मैंने हैंड रिटन फॉर्मेट में लिख रखी हैं, जिनको आप इन इनके इन व्हाट्सएप नंबर के थ्रू मंगा सकते हैं। थोड़ा सा रेस्ट भी कर लिया करो। ये इनका डेमो वगैरह है, रेस्ट कर रहे हो तो कुछ काम की बात भी हो जाए ना, जिससे पैसा वैसा आए। पढ़ो लिखो भाई, जो काम का है उसे लेना चाहिए, तो काम का नहीं है उसे नहीं लेना चाहिए, ठीक है। चलो, तो बेसिकली हार्ड डिस्क ड्राइव चार पांच तरीके की होती है, और इसमें पहला नाम है आपका साटा का, सीरियल एडवांस टेक्नोलॉजी अटैचमेंट। ज़्यादा इनके बारे में बताऊंगा नहीं। पाटा मतलब parallel advanced technology attachment. NVM का मतलब होता है non volatile memory express. S C S I का मतलब होता है small computer system interface. S S D का मतलब होता है सॉलिड स्टेट ड्राइव। अब मैं आपको इसके बारे में छोटी सी, मैंने ये जानकारी इसलिए ली है तो कि आप समझ पाओ कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। एक्चुअली हार्ड डिस्क में जो ये चीज़ें लगती हैं, SATA, PATA, NAM, S C I, S S D, इसको जब आप ऊपर से नीचे की तरफ आएंगे तो पहली बात तो ये महंगी होती जाती है। साटा सस्ती है, पाटा उससे महंगा है, नैम उससे भी महंगा है और एस उससे भी महंगा है, एस एस डी सबसे महंगी है, ठीक है। दूसरा, दूसरा इससे मैंने इसको इसलिए लिया कि जैसे साटा पाटा नैम S C I S S D में जितना ऊपर से आप नीचे आओगे उतनी ही स्पीड और इफिशियंसी बढ़ जाएगी। जैसे कि जब आप फ़ोन में या लैपटॉप में लगाओगे, कंप्यूटर में एस एस डी लगाओगे तो वो ज़्यादा अच्छे से काम करेगा, साटा लगाओगे तो ज़्यादा अच्छे से काम नहीं करेगा। मैंने सिंपल बात समझो, मैंने लैपटॉप खोला, उसमें फाइल सेक्शन खोला, फाइल सेक्शन मैंने सर्च किया कि चलो जेई का पेपर सर्च करो, इस, इस, इस कंप्यूटर में कहीं मैंने रखा हुआ है, उस जेई के पेपर को सर्च करो, तो कंप्यूटर थोड़ी देर घूमता है ना, तो अगर आप छोटी मेमोरी लगाओगे, कम पावर की मेमोरी लगाओगे, तो इसको देर में, बहुत देर में खोजेगा। अच्छी मेमोरी है तो बहुत जल्दी खुल जाएगा। जैसे मैंने फ़ोन लैपटॉप में एस एस डी है पाँच सौ जी बी की, that is specially for speed and efficiency. तो जब मैं अभी खोलता हूँ ना अपना लैपटॉप, तो ये maximum two to five second, पाँच सेकंड लगते हैं, मेरे सामने सारा कुछ खुल जाता है। बट यही अगर एस एस डी नहीं होती है then it takes fifteen to ten to fifteen second, मतलब समय को आधा कर दिया। और ये चीज़ वहीं पे नहीं रहती, बता इवन बहुत सारे काम करता रहता हूँ तो भी वो चीज़ मदद करती है हमारी। सो बेसिकली साथियों मैंने आपको इतनी चीज़ें बता दी हैं, ठीक है। अब जो मैं बताने चल रहा हूँ that is optical disc. सभी लोग वीडियो को भी लाइक कर दें, जिन लोगों ने नहीं किया है तो बहुत ज़रूरी है ये। देखो अब इसको थोड़ा सा मैं आपको समझाता हूँ, सभी लोग ध्यान देना। जैसे आपने कभी पढ़ा होगा ऑप्टिक्स, फिजिक्स के अंदर पढ़ा होगा, मेरी पेन पर नज़र रखें। ऑप्टिक्स का मतलब होता है जो जिसमें हम लोग लाइट का यानी प्रकाश का अध्ययन करते हैं। बात करेक्ट है, है ना? ऑप्टिशियन के पास गए होंगे जो चश्मे उसमें बनाता होगा, तो आप इसको वैसे ही समझें कि basically we are talking about optics, यानी हम ऑप्टिकल डिस्क की बात करने चल रहे हैं जो हमारे प्रकाश के किसी सिद्धांत पर चल रही होगी। अब मेरी बात सुनना, यहाँ मैं कुछ फैक्ट्स लिखूंगा जिनको लिखना जरूरी है, वरना उसके बिना मुश्किल हो जाएगा बहुत सारी चीजें याद रखना। पहला फैक्ट आपका रहेगा कि ये जो आपकी ऑप्टिकल डिस्क, इसको तो मैं हटा देता हूं अभी, जो आपकी ऑप्टिकल डिस्क होती है, ये पहली बात तो ये कि ये पॉलीकार्बोनेट की बनी होती है। अब पहले अभी आपको मैं बोलूंगा ना तो आप अभी तो ऐसे समझ नहीं पा रहे होगे कि क्या है ऑप्टिकल डिस्क। देखो मैं आपको कुछ एग्जांपल देता हूँ। ये आपने सीडी देखी होगी, आपने डीवीडी देखी होगी कभी पे, कभी आपने इन कैसेट्स का इस्तेमाल किया होगा ना, इन कैसेट्स का इस्तेमाल किया होगा कि नहीं किया होगा? किया होगा, I am sure कि आपने किया होगा। तो यही है ऑप्टिकल डिस्क। एक्चुअली ये सारा जो आप कैसेट इस्तेमाल करते थे, सीडी में, डीवीडी में, वो आपके ऑप्टिकल डिस्क ही हैं और इसके बारे में हम पढ़ने चल रहे हैं। तो आपने देखा होगा कि ये किसके बने होते हैं, जरा ध्यान दो इनको। ये ऐसे प्लास्टिक टाइप में रहते हैं ना, टूटते नहीं हैं जल्दी, ध्यान देना। अब इसके लिए मैंने इसीलिए इमेजेज ले ली कि आपको मालूम पड़ जाए कि हम क्या पढ़ रहे हैं। तो ये ऐसे इमेजेस के माध्यम से होती है ना, आपने देखा होगा प्लास्टिक टाइप में रहते हैं। तो बेसिकली ये पॉलीकार्बोनेट है जो मटेरियल आपको दिखता है। फिर आप देखो ये चमकता है थोड़ा सा ना, कैसेट आपने देखा ये चमक रहा है, ये चमक रहा है, ध्यान देखें चमक रहा है, सर्कल में है, वृत्ताकार है, ध्यान दे रहे हैं। तो पहला तो ये बात ये पॉलीकार्बोनेट होती है, दूसरा ये गोल होती है, वृत्ताकार शेप में होती है। तो ये सारी इसकी वो हैं, कह सकते हैं कि कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वृत्ताकार होती हैं, ठीक है। और इस पर एक चमकदार परत रहती है, वो क्यों रहती है आपने आपने इसको देखा होगा मुझे लगता है, अगर आपने देखा होगा तो निश्चित रूप से याद होगा वो कैसे डीवीडी वगैरह, ठीक है। और इसको जैसे इसमें जो भी डेटा स्टोर किया जाता है, जो भी डेटा है ना इसमें राइट किया जाता है, इसको ऐसे लिख देंगे तो समझ में नहीं आएगा। तो हम लोग लिखते हैं कि डेटा को, मतलब भाई अगर आपने दो कैसेट ले ली, मतलब आप सोचो कि ये दो कैसेट्स, पहले में मान लीजिए कि कोयला पिक्चर है, आपने एक सीडी लगाई इसमें कोयला पिक्चर है, दूसरे मान लीजिए कि पठान मूवी भरी हुई है, ठीक है, इसमें डाउनलोडेड है। तो भाई अगर एक में कोयला है और एक में पठान है, इसका मतलब इसमें कोयला स्टोर की गई, कोयला मूवी डाली गई और इसमें पठान डाली गई, बात तो सही है ना। और उसके बाद फिर आप इसको डीवीडी में लगाओगे, सीडी में लगाओगे, तो फिर इसमें रीड होके इसको लगाओगे तो कोयला चलेगी और दूसरी वाली लगाओगे तो पठान चलेगी, सिंपल है। तो इसीलिए इसको बोला जाता है इसके डेटा को राइट करने के लिए या रीड करने के लिए, दोनों ही तरीकों के लिए एक्चुअल में हम लोग लेजर बीम का इस्तेमाल करते हैं, लेजर बीम। यही वजह है कि इसको हम लोग ऑप्टिकल डिस्क को लेजर डिस्क भी बोला जाता है। और मैं आपको एग्जांपल दिखा दिया तो बहुत आसानी से आप इस चीज़ों को समझ जाएंगे। और आप इसको देखें, इसमें आपको ये बोला जाएगा कि ऑप्टिकल डिस्क में ट्रैक जो होते हैं वो संकेंद्रित वृत्तों में न होकर एक सर स्पाइरल होते हैं, जैसे ये डायरेक्ट ऐसे ऐसे नहीं होते, बल्कि इसमें डेटा जो होता है ना वो ऐसे सर्पिलाकार ऐसे जैसे तारे बनते हैं ना, उस टाइप का ये इसमें डेटा स्टोर रहता है, स्पाइरल शेप में रहता है। तो ये सब इसकी इसकी जो है क्या है कैरेक्टरिस्टिक है, स्पाइरल फॉर्म में डेटा रहता है। अब आपको इमेज दिखा दिया हूँ, मुझे लगता है अब मुझे नहीं बताना पड़ेगा। तो पहला ये कि ऑप्टिकल डिस्क में ट्रैक जो है वो कॉन्सेंट्रिक ना होकर, मतलब संकेंद्रित वृत्तों में ना होकर बाहर से अंदर की ओर एक सर्पिलाकार आकार में होता है और इन ट्रैक्स को समान आकार वाले सेक्टर में डिवाइड किया जाता है, मतलब इसके अंदर भी कुछ रहा रहता होगा ना। और बेसिकली दो चीज़ें इसमें और इम्पोर्टेंट है जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। फर्स्ट is pits.
and second is land. इसको बता देता हूँ क्या है पिट्स एंड लैंड्स, ध्यान से सुनना। तो ऑप्टिकल डिस्क में डेटा को पिट्स और लैंड्स में स्टोर किया जाता है, यानी डेटा को जो लिखने के लिए लेजर बीम का प्रयोग किया जाता है, जब लेजर बीम का इस्तेमाल किया जाएगा तो कुछ गड्ढे बन जाएंगे, ठीक है। तो जो गड्ढे बन जाएंगे लेजर बीम को भाई इस्तेमाल करते वक्त, उन गड्ढों को एक्चुअल में पिट्स बोला जाता है। और जो जगह समतल रहती है, भाई लेजर बीम का इस्तेमाल करके जब मूवी डालेंगे इसमें, जो जगह समतल रहती है उसको लैंड्स बोलते हैं। मुझे लगता है बहुत अच्छे से आप समझ पाएंगे। तो पिट्स एक बाइनरी नंबर जो होता है उसको जीरो को रिप्रेजेंट करता है और लैंड्स आपके वन को रिप्रेजेंट करता है। तो सारी जानकारी मैंने थ्रू इमेजेस इसीलिए बताई, आप इन इमेजेस को देखते रहें जो कि आपको यहाँ से याद होगा। अब मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ये प्लास्टिक की टाइप में होती है ऑप्टिकल डिस्क, पॉलीकार्बोनेट की बनी होती है, है ना। इसकी एक सतह चमकदार होती है, है ना। खास तौर से इसमें एल्यूमिनियम ऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, है ना, एल्यूमिनियम ऑक्साइड। इसको चमकदार बनाया जाता है। इसमें डेटा को रीड राइट करने के लिए गोल वृत्ताकार होती है, रीड राइट करने के लिए लेजर बीम का इस्तेमाल किया जाता है, ये मैंने आपको बताया, ठीक है। दूसरा मैंने आपको ये बताया, दूसरा मैंने ये बताया कि इसको जब हम इसमें डेटा हम लेजर बीम से डालते हैं तो जैसे एक चीज़ बनती है आपकी पिट्स और एक चीज़ आपकी बनती है लैंड। बहुत ध्यान से सुनना। तो पिट क्या है? पिट जो गड्ढे बन जाते हैं, जो गड्ढे बन जाते हैं उनको पिट्स कहते हैं, और जो जो समतल जगह रहती है उसको हम लोग लैंड बोलते हैं। तो ये आपका पिट्स एंड लैंड्स हो गया, ध्यान से समझ में आया। So this is all about optical disc. तो इसके फायदे ये था कि जैसे हमने आपसे कहा, अब ध्यान से मेरी बात सुनना तो अभी आपको ज़्यादा समझ में आएगा। जैसे मैंने आपसे कहा कि भाई पहले हमारे पास सीडी हुआ करती थी, अगर आप इसको ध्यान से देखेंगे कि पहले हमारे पास सीडी हुआ करती थी, सीडी वर्सेस डीवीडी में क्या फ़र्क आ गया? सीडी वर्सेस डीवीडी में ये फ़र्क आ गया साथियों कि सीडी में हमारे पास एक मूवी के लिए, एक मूवी के लिए हमको दो, दो कैसेट्स लगाने पड़ते थे, दो डिस्क लगानी पड़ती थी, बात करेक्ट है। डीवीडी में हमारी एक ही, एक ही डिस्क में पांच मूवीज आने लगी, पांच पांच मूवीज हम लोग देख लेते थे। इसका मतलब क्या हुआ, उतने ही पैसे में हम ज़्यादा डेटा स्टोर कर पाते हैं। सीडी जल्दी ख़राब हो जाती थी, डीवीडी का जल्दी नहीं ख़राब होती। बाद में ब्लूरे डिस्क आई थी, ब्लूरे डिस्क ऐसी थी जिसको हम लोग और लंबे समय तक इस्तेमाल कर पाते थे और अच्छा डेटा इसमें हम लोग स्टोर कर पाते थे, ठीक है, और जल्दी ख़राब नहीं होती, डेटा मिटता नहीं है। हाँ, इनकी एक परेशानी थी, परेशानी ये थी कभी आपने अगर लाया हो इसको किसी, पहले इसके दुकान होती थी लोगों के पास, तो वो ये कहते थे कि आप इनको जो इसमें जैसे दो तर, दो चीज़ें होती थी, ये, ये अपर लेयर है और अंदर के लेयर तो शायद इसमें किसी इमेज में है नहीं, बेसिकली मुझे दिख नहीं रही है।
नहीं, अंदर वाली लेयर नहीं दिख रही। अंदर की लेयर और चमकती है, ऊपर वाले से भी ज़्यादा चमकती है। और अंदर वाली लेयर में हमें ये करना होता है कि हम उसको टच नहीं कर सकते फिंगर से, ठीक है। तो at very first we are going to learn about CD. हम थोड़ा इनके बारे में पढ़ेंगे भी क्योंकि बहुत ज़रूरी है इसको पढ़ना, ठीक है। इससे सवाल हमारी परीक्षाओं में बहुत सारे पूछे जाते हैं। पहला जो इसको हम लोग बोल सकते हैं कि बेसिकली ये रोम की तरह काम करता है। रोम की तरह का मतलब रीड ओनली मेमोरी, मतलब जो भी स्टोर इसमें हमको इसमें स्टोर कर देंगे वो अस्थाई रूप से हो जाएगा। मतलब आप जिस डिस्क में, जैसे अगर मान लीजिए कि इसमें मैंने डाल दी, चलो भाई तुमको मैं दिखा देता हूँ, के जी एफ मूवी मैंने इसमें डाल दी, तो अब मैं इसकी इसके डेटा को हटा नहीं सकता। इस कैसेट में मैं दोबारा कोई मूवी नहीं डाल पाऊंगा, है ना, कुछ भी अपलोड नहीं कर पाऊंगा। रोम की तरह मतलब जैसे एक बार आपने जो चीज़ इंसर्ट कर दी, दोबारा आप इसमें नहीं कर सकते, मतलब एक बार राइट कर सकते हैं, दोबारा आप इसको चेंज नहीं कर सकते। सबसे पहली बात ये हो गई। और इसको पढ़ने के लिए हमको, इसको रीड करने के लिए, इसके डेटा को रीड करने के लिए हमको इंफ्रारेड, क्योंकि इसीलिए मैं लिखता नहीं क्योंकि इसमें समय लगता है बहुत सारा, इंफ्रारेड लेजर बीम का इस्तेमाल किया जाता है। अब इसकी अगर हम उसकी बात करें, इसके हम व्यास की बात करें, भाई आपको दिख भी रहा होगा पीछे, इसका व्यास लगभग 120 mm और इसकी जो मोटाई होती है सीडी की, सीडी की मोटाई होती है अप्रॉक्स 1.2 mm मिलीमीटर। और इसमें एक डेटा और हमारे काम का होता है कि इसकी जो क्षमता होती है, सीडी की जो क्षमता होती है वो लगभग, आप लोग कहीं खो तो नहीं गए हो ना, 700 एमबी के करीब होती है। और इसमें एक बार में हम लोग 80 मिनट का डेटा भर सकते थे। तो जब कभी आप शादी की मूवी, शादी का वीडियो बनवाते थे तो 3 कैसेट बनती थी या 2 डिस्क बनती थी, ऐसे करके। मूवी जब हम लोग देखते थे तो 2 घंटे की या 2 घंटे कुछ मिनट्स की मूवी होती थी, तो इसीलिए हमको 2 घंटे के लिए 2 डिस्क लगती थी, है ना। 2 बार हमको कैसेट चेंज करना पड़ता था, पहली बार और दूसरी बार, क्योंकि एक, एक कैसेट में 80 मिनट से ज़्यादा डेटा हम लोग भर नहीं पाते थे। तो वो 60 मिनट ही भरता था, उसके बाद 50 मिनट 60 मिनट करके ऐसे 2 डिस्क बना देता था। और इसमें आपने ये देखा होगा कि जैसे आप में, आपको मैं यहाँ ये वाला फिगर मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए ये जो सबसे नीचे वाली कैसेट है, इसको थोड़ा जूम कर देते हैं, ये एचपी की कैसेट आपको दिख रही होगी। तो इस कैसेट में अगर आप देखेंगे तो देखो यहाँ पे एटेक्स लिखा हुआ है, लिखा हुआ है ना इसमें, उसमें तो अभी तो आप लोगों ने नहीं यूज किया होगा। इसमें लिखा हुआ है DVD plus R double layer eight X, है ना, ये सब उसमें लिखा रहता था। और हमारी जितनी भी डीवीडी आती थी, जैसे एक में लिखा रहता था 4.7 जीबी, मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। जैसे इस वाले में लिखा है 8.5 जीबी, जो हमने अभी कैसेट इसमें ओपन करे, हो सकता है इन, इनमें भी किसी में लिखा हो। हाँ, जैसे ये वाली देखो, इसमें देखो 4.7 जीबी लिखा हुआ है, डीवीडी आर डब्ल्यू है ये, ये आपकी सीडी है, सीडी में देखो 700 एमबी लिखा हुआ है। इसको थोड़ा सा और जूम करते हैं, रुकिए, इस फिगर को हम लोग थोड़ा सा जूम करते हैं, थोड़ा सा इरे, इरे, ये तो इरेज ही नहीं हो रहा, हद है देखो।
हम्म, थोड़ा सा इसको जूम करते हैं, इसको कॉपी करके देखिए, कहीं और लेके चलते हैं, यहाँ दिख नहीं रहा अच्छे से, यहाँ ले आइए। देखिए देखिए इसको आप जूम करके देखेंगे ना तो ऐसे इसमें ये आपकी पहली वाली सीडी है, ये आपकी सीडी है जिसमें लिखा है सात सौ एम बी अस्सी मिनट। ये आपकी डीवीडी है जिसमें फोर पॉइंट सेवन जी बी और एक सौ बीस मिनट ऐसे करके लिखा है या कुछ भी लिखा है। ये आपकी ब्लूरे डिस्क है, है ना, ये पचास जी बी इसमें लिखा हुआ है और D V D eight point five G B की भी आती थी। तो आप देख रहे हैं कि इसमें केवल सात सौ एम बी, इसमें एट पॉइंट फाइव जी बी, इसमें आपका और भी पचास जी बी के अप्रॉक्स इसमें लिखा भी है। और ये उन्नीस सौ बयासी से, ये उन्नीस सौ पंचानवे से और ये दो हज़ार छः से हमारे सामने है। तो यही चीज़ इसमें हम पढ़ भी रहे हैं कि एक्चुअल में सीडी क्या होती है, ठीक है। तो हम ये बता रहे थे कि जो आपका सीडी में ये जो मैंने आपको बताया इस जगह पे, ये जो नंबरिंग लिखी रहती है eight X, two X, fifty two X, seventy two X करके लिखी रहती है, तो ये गति को बताने के लिए, ध्यान से सुनना इस बात को, गति को बताने के लिए हमारे पास कुछ नंबर्स होते हैं जैसे two X, eight X, fifty two X, seventy two X, ये उस डिस्क की स्पीड बताने के लिए होते हैं, ठीक है। सीडी बेसिकली दो टाइप की होती है, एक होती है सीडी, सीडीआर, एक होती है आपकी CDR and next is CDRW। अब ये क्या है भाई सीडीआर और सीडीआरडब्ल्यू, इसका थोड़ा सा बेसिक, बेसिक डिफरेंस ले लो। सीडीआर का मतलब होता है, इसका जैसे सीडी का मतलब हो गया कॉम्पैक्ट, कॉम्पैक्ट डिस्क, और इसका मतलब है रीड। Are का मतलब क्या है, आर का मतलब है रीड या रिकॉर्डेबल। एक बार आप लिख लें केवल रिकॉर्डेबल, मैं ऐसे बता दे रहा हूँ, नोट्स में आप पढ़ लीजिएगा इसको। और रीड जो आर डब्ल्यू है इसका मतलब होता है सी डी रीराइटेबल। अब तो आप समझ गए होंगे कि दोनों में क्या डिफरेंस है भाई। तो बेसिकली सी डी आर क्या होता है कि एक ही बार इसको आप, एक ही डिस्क रिकॉर्डेबल, एक बार, एक बार आप केवल एक बार इसमें डेटा डाल दीजिए, फिर आप उस डेटा को ना तो दोबारा चेंज कर पाएंगे और ना ही आप डिलीट कर पाएंगे। आपकी डिस्क टूट जाए वो अलग बात है, ठीक है, एक बार केवल। और सी डी आर डब्ल्यू क्या है, सी डी आर डब्ल्यू में एक्चुअली परिवर्तन किया जा सकता है, डेटा को एक बार इंसर्ट करने के बाद भी इसमें कोई भी चेंज किया जा सकता है, दोबारा कोई डेटा इसमें इंसर्ट भी किया जा सकता है। तो ये आपके बेसिकली सी डी आर और सी डी आर डब्ल्यू में क्या है साथियों, डिफरेंसेस हैं, ठीक है। तो ये आपके सी डी की कहानी हो गई। नेक्स्ट आप देख लें, थोड़ी सी कहानी डी वी डी की ही बता देता हूँ। जो डेटा आपके क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आते हैं वो मैं ले ले रहा हूँ, बाकी तो मैंने आपको समझा दिया है कि ये, ये कैसे काम करता है।
बेसिकली डीवीडी जो होती है ये डबल डुअल लेयर की होती है। डुअल लेयर मतलब इसमें दोनों तरफ डेटा भरा जाता है करके, और ये 4.7 जीबी इसकी स्टोरेज क्षमता होती है, 4.7 जीबी टू 8.5 जीबी इतना डेटा इसमें इंसर्ट किया जा सकता है बेसिकली डीवीडी में, ठीक है। अब इसमें बहुत सारी हैं जिसमें कि डॉल्बी, जब ये डीवीडी आया तो इसमें बढ़िया ऑडियो क्वालिटी भी अच्छी हुई, डॉल्बी डॉल्बी डिजिटल ऑडियो इसमें आ गया, डिजिटल थिएटर सिस्टम भी इसके अंदर हम लोग इस प्रोग्राम को डाल सके, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है ब्लूरे डिस्क। ब्लू रे डिस्क। तो जब ब्लूरे डिस्क आया तो बेसिकली इसमें ज़्यादा हम नहीं पढ़ेंगे, बस ये बता देते हैं कि ब्लूरे डिस्क की जो क्षमता है वो आपकी 25 जीबी से लेकर फिर 50 जीबी तक बढ़ गई। मतलब एक ही डिस्क में आप कम से कम 15-20 मूवीज भर सकते हैं। बेसिकली 50 जीबी का मतलब ये होता था, इसका आप मतलब भी समझ लो कि 50 जीबी में अगर आप देखें तो 9 घंटे आप एचडी वीडियो देख सकते हो, एचडी वीडियो है ना, हाई डेफिनेशन वीडियो आप 9 घंटे का। और अगर आप एसडी में देखोगे, स्टैंडर्ड डेफिनेशन में अगर आप देखोगे एसडी वीडियो, देन ये 23 घंटे का वीडियो हम लोग इस ब्लूरे डिस्क में स्टोर कर सकते थे। ध्यान से समझना, क्या मैंने बोला? मैंने कहा कि पहले आप सीडी में केवल 80 मिनट का डेटा भर सकते हो और 700 एमबी का डेटा भर सकते हो, ठीक है। और एक बार केवल री, एक, इसके भी दो टाइप्स हैं, C D R, R W. R में केवल एक बार डेटा भर सकते हो, चेंज नहीं कर सकते, और सी डी आर डब्ल्यू में रीराइट कर सकते हो। डीवीडी में 4.7 जीबी टू 8.5 जीबी चले जाओगे और इसको आप कई घंटों तक की इसमें वीडियो डाल सकते हो। और ब्लूरे डिस्क 25 जीबी से लेकर 50 जीबी तक गई। अगर आप एचडी में देखोगे तो 9 घंटा दिखेगा, अगर आप एसडी में देखोगे तो आपको ये 23 घंटा दिखेगा। तो it was all about optical disc. वैसे तो ऑप्टिकल डिस्क की लिस्टिंग मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ जहाँ मैंने आपको पढ़ाया था, ये वाला सेक्शन, ठीक है। अब मुझे उम्मीद है कि काफ़ी देर से जो चीज़ मैं समझा रहा हूँ उसमें बहुत सारे फैक्ट्स आपने निकाले होंगे, आपके काम के होंगे और वो आपको परीक्षा में काम आएंगे। इसलिए मैं बीच में मैंने कोई और बात नहीं की, केवल फैक्ट्स और जानकारियाँ मैं आपको देता रहा। यहाँ पे देखिए और भी बहुत सारी चीज़ें लिख रखी हैं, जैसे हमने इसमें बहुत सारी बातें कर भी ली हैं, जो बची हम सिर्फ उन्हीं की बात करेंगे, जैसे C D R, C D R W, D V D, Blu-ray disc की बात है। पेन ड्राइव मालूम है आपको एक एक्सटर्नल स्टोरेज है, इसमें कोई बहुत ज़्यादा बात नहीं की जा सकती। मेमोरी कार्ड भी अपनी नॉर्मली है, है ना, इसकी ज़्यादा बात नहीं की जा सकती, क्षमताएं बढ़ाई जा सकती हैं। एंड फ्लैश मेमोरी।
फ्लैश मेमोरी ये होती है इसमें नया कोई पुराना डेटा हटाकर नया डेटा जिसमें डाल दिया जाए at a very short period. So this was all about memory. तो मैं देखता हूँ भी कौन कौन है हमारी क्लास में। चलें भाई, लाइव क्लास है तो कमेंट देख लीजिए। हाँ, मैं कमेंट देखने ही वाला था, लेकिन मैंने कहा कि जो है एक बार आपको सारी फैक्ट्स बता दिए जाएं, सारी जानकारी आपको बता दी जाए, फिर मैं आपके कमेंट्स भी देख लूँगा, मैं बाकी भी चीज़ें देख लूँगा। तो मेमोरी को इतना डिटेल में मैंने पढ़ाया है, जितना डिटेल में शायद आपको चीज़ें ना मिले, और बहुत सीक्वेंस में सारी चीज़ें मैंने बताई हैं। पढ़ने लिखने को तमाम जगहें हैं, तमाम चीज़ें हैं जहाँ से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। इनके क्वेश्चंस भी मैं आने वाले समय में आपके लिए सॉल्व करा दूंगा, तो थोड़ा उसके लिए वेट कर लेंगे, ठीक है। तो सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। लगभग एक घंटे में मैंने मेमोरी को कंप्लीट किया है। And if you are preparing for your exams for UP triple S C S L, then you can take this. आप इसे ले सकते हैं यूपी जी के कंप्यूटर के नोट्स जो आप इस व्हाट्सएप नंबर पर निकाल के मैसेज करके आप ले सकते हैं। At very minimum cost and very high quality content available है। कहने की बात नहीं है, आप लेके खुद ही अपने आप में बदलाव महसूस करोगे। तो चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं, फिर मिलेंगे आपसे किसी और दिन। डाउट क्लास से रिलेटेड कोई डाउट है then आप पूछ सकते हैं, और अगर कोई और डाउट है मतलब किसी और एग्जाम वगैरह को लेकर, then उसके लिए आप थोड़ा वेट करें, हम उसके लिए पर्सनल सेशंस लेके आएंगे, वहाँ पे आप चीज़ें देखेंगे।